हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आज आप लोगों को क्लास सिक्स का चैप्टर नंबर फोर Chand Se Thodi si gappe पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, यह एक कविता है जिसके कि लेखक का नाम है शमशेर बहादुर सिंह। तो शमशेर बहादुर सिंह जो कि इस कविता के कवि हैं, वो इस कविता में बताना चाह रहे हैं कि एक मासूम लड़की है जो कि दस ग्यारह साल की है। वो लड़की रोज़ चाँद को बैठ कर के देखती है। जब वो चाँद को देखती है तो वो कभी उसे गोल नज़र आता है, कभी तिरछा नज़र आता है। तो रोज़ देखती है, आज वो बैठ गई है बालकोनी में और बैठ कर के वो क्या कर रही है, चाँद से कुछ बातें कर रही है। तो गप्पे का मतलब होता है किसी से बातें करना। तो आज वह लड़की चाँद से बातें कर रही है। क्या बातें कर रही है इस कविता में हम लोग देखेंगे। पहले क्या करेंगे, पहले कविता को एक बार हम लोग रीडिंग लगाएंगे, उसके बाद मैं आपको एक एक पद का व्याख्या करके बताऊंगी। तो चलिए हम लोग देखते हैं। पहले इसको, गोल है खूब मगर आप तिरछे नज़र आते हैं ज़रा, आप पहने हुए हैं कुल आकाश जारों तारों ज़रा, सिर्फ मुंह खोले हुए हैं आ, अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल, अपनी पोशाक को फैलाए हुए चारों सिमत आप कुछ तिरछे नज़र आते हैं, जाने कैसे खूब हैं गो की वाह वाह जी वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है, हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं, दम नहीं लेते हैं जब तक बिल्कुल ही गोल ना हो जाएं, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता। तो ये शमशेर बहादुर सिंह जी इस कविता को लिखे हैं। अब हम लोग इसकी व्याख्या देखेंगे। जो यह कविता कक्षा छः का पाठ चार है, Chand Se Thodi si gappe. व्याख्या इसकी हम लोग देखते हैं एक एक पद का। तो पहला पद क्या है? पहला पद है, गोल हैं खूब मगर आप तिरछे नज़र आते हैं ज़रा। तो बच्ची क्या बोल रही है कि आप तो हमेशा गोल गोल दिख रहे हैं, पर पता नहीं आज आप मुझे या कभी-कभी तिरछा क्यों नज़र आते हैं। आप पहने हुए हैं आकाश तारो ज़रा। तो मुझे पता नहीं क्यों मैं जब आपको देखती हूँ तो मुझे लगता है कि आप तारो ज़रा, तारो ज़रा आकाश का वस्त्र पहने हुए हैं। तो ये चांद है और चांद के चारों तरफ उसे आकाश जो दिख रहा है वो आकाश उसे लग रहा है कि ये चांद का वस्त्र है जिसमें कि तारे जड़े हुए हैं बहुत सारे अनगिनत।
सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल। तो क्या बोलती है कि इसके बीच में सिर्फ आपका मुंह जो है गोरा चिट्टा गोल मटोल, वही सिर्फ मुझे गोल मटोल दिख रहा है। चिट्टा मीन्स होता है सफ़ेद सफ़ेद, गोरा और सफ़ेद चेहरा आपका दिख रहा है और ऐसा लग रहा है जैसे कि आपने पोशाक पहने हुआ है, आकाश का आप पोशाक पहने हुए हैं। चारों सिमत, वो आकाश का जो वस्त्र है वो चारों तरफ फैला हुआ है, चारों सिमत में चारों तरफ फैला हुआ है, विशाल रूप लिए हुए है। तो इस पद को अगर आपको लिखना होगा तो आप किस तरह से लिखेंगे? अगर आपको प्रश्न आता है कि आप इस कविता के प्रथम पद की व्याख्या करें या सारांश लिखें तो आप लिखेंगे, Chand Se Thodi si gappe कविता के प्रथम पद में बालिका चांद से कह रही है कि यूं तो आप गोल हैं पर फिर भी थोड़े से तिरछे दिखाई देते हैं। ये आकाश मुझे आपके वस्त्र की तरह नजर आता है जिसमें अनगिनत तारे जड़े हुए हैं तथा पूरे विशाल पोशाक रूपी आसमान में आप अकेले ही गोल मटोल और गोरे चिट्टे से अपनी आभा फैलाए हुए दिखाई पड़ते हैं। चलिए अब दूसरे पद को देखते हैं। दूसरे पद में लड़की क्या बोल रही है वो बच्ची, आप कुछ तिरछे नज़र आते हैं जाने कैसे, खूब हैं गोकी, वाह जी वाह, हमको बुद्धू ही नीरा समझा है, हम समझते ही नहीं कि आपको बीमारी है। तो बच्ची मासूम है, तो बच्ची क्या बोल रही है चांद को कि आप मुझे इस तरह से कुछ तिरछा नज़र आ रहे हैं, वैसे तो आप इस तिरछा में भी बड़े बड़े सुंदर नज़र आ रहे हैं, पर वाह जी वाह, मतलब अरे वाह, आप क्या हमको समझ रखे हैं कि आप इस तरह जो तिरछा हो गए हैं गोल से, तो क्या मैं समझ नहीं रही हूँ, हमको आप बुद्धू ही नीरा समझा है, क्या आप मुझे बुद्धू समझते हैं? हम समझते नहीं कि आपको बीमारी है, क्या मैं नहीं समझ पा रही हूँ कि अचानक गोल से आप इस तरह से तिरछा क्यों हो गए, ज़रूर आपको कोई बीमारी है, इसलिए तो ऐसा आप हो गए हैं। फिर इसकी अगर आपको व्याख्या करना है तो आप कैसे करेंगे? Chand Se Thodi si gappe कविता के इस पद में लड़की चांद से कहती है कि ये जो आप थोड़े से तिरछे नज़र आते हो, अच्छे तो लगते हो, पर हमको आप बेवकूफ़ ना समझना। हम सब जानते हैं कि आपका ये तिरछापन आपकी किसी बीमारी की वजह से है। फिर तीसरे पद में क्या बोल रही है वो लड़की? वो लड़की बोल रही है कि आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं, दम ही नहीं लेते जब तक कि बिल्कुल ही गोल ना हो जाएं, बिल्कुल गोल। तो वो बच्ची बोल रही है कि जब आप बच्चे आप देखते होंगे कि जब चंद अमावस्या पूर्णिमा की तरफ बढ़ता है चांद या पूर्णिमा से फिर अमावस्या की तरफ जाता है तो वो क्या होता है, वो अचानक गोल से धीरे धीरे छोटा होते जाता है, अंत में बिल्कुल छोटा हो जाता है।
और इसी तरह से फिर जब बहुत छोटा हो जाता है तो उसके बाद फिर वो अपना साइज़ बढ़ाना, फिर वो गोल होने के बाद फिर से वो अपना साइज़ बढ़ाना शुरू करता है और फिर बढ़ाते बढ़ाते वो पूर्णिमा की तरफ चला जाता है। पूर्णिमा के दिन वो बिल्कुल गोल हो जाता है। तो लड़की क्या बोल रही है कि पता नहीं क्यों आप जब गोल रहते हैं तो अचानक धीरे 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 अपना साइज आप घटाने शुरू कर देते हैं और अचानक से आप तब तक घटते रहते हैं जब तक कि आप बिल्कुल छोटे ना हो जाएं। और फिर जब छोटे हो जाते हैं तो फिर अचानक से आप अपना साइज बढ़ाना शुरू करते हैं और फिर तब तक बढ़ाते रहते हैं जब तक कि आप बिल्कुल गोल ना हो जाएं। फिर बच्ची क्या बोल रही है, यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता। वो बोल रही है कि चांद, मुझे पता है कि आप जो आपका आपको कोई बीमारी लग गई है, इसलिए आप अचानक से छोटा होने लगते हैं और फिर अचानक से गोल से धीरे धीरे छोटा से बड़ा होते होते गोल हो जाते हैं। ये आपको कोई ना कोई मरज यानी कि बीमारी लग गई है। मरज का मतलब होता है कोई रोग या बीमारी लग गई है जो कि अच्छा होने का नाम ही नहीं ले रही है। तो इस पद की आप व्याख्या कैसे करेंगे, कैसे सारांश लिखेंगे? Chand Se Thodi si gappe कविता के इस अंतिम पद में बालिका चांद से कहती है कि आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बढ़ते ही चले जाते हैं, पता नहीं क्यों आपकी ये बीमारी ठीक ही नहीं हो रही है। अतः छोटी बालिका चांद के घटते और बढ़ते रूप को एक बीमारी समझ रही है। तो बच्चों, इस तरह से हमारा ये पाठ समाप्त हुआ। बच्चों, अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जब फिर से, अभी मैं बस अगला वीडियो इसके इसी पाठ के प्रश्न उत्तर का डालने जा रही हूँ अपने चैनल पर। तो इसी तरह से मैं जब भी अगला वीडियो डालूँ तो उन नए वीडियोस का या फिर पहले जो भी वीडियो मैं आपके लिए डाल चुकी हूँ उन सब का लाभ उठाने के लिए आप क्या करेंगे, आप नोटिफिकेशन बटन को भी ज़रूर से दबा लें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, साथ ही साथ आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू बच्चों देखने के लिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।